हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका engineers wallah में। और आज की क्लास में एक बार फिर हम बात करने वाले हैं इस पूरे हफ्ते के जो भी इंपॉर्टेंट current affairs से रिलेटेड क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, किसी भी AE JE एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, चाहे वो SSC JE हो, RRB JE हो या और भी किसी भी तरीके के AE JE एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे। एक बार जल्दी से कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, ऑडियो विजुअल सब क्लियर है। A very good evening, a very welcome to all of you, a very warm welcome to all of you. कैसे हैं आप लोग, आप लोगों की तैयारी कैसी चल रही है, एक बार जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए। I hope आप सबकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। तो दोस्तों एक बार फिर से मैं आपको बता देता हूं कि ये सेकंड लेक्चर है और हर हफ्ते सैटरडे को शाम को 7 बजे हम डिस्कस कर रहे हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, उस हफ्ते से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, वो सारे के सारे क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे। Good evening, good evening everybody, welcome to the session. तो चलिए स्टार्ट करते हैं, काफी सारे क्वेश्चंस हैं हमारे पास, स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं पहले क्वेश्चन की। और सभी लोग पोल को यूज करेंगे अच्छे से। पहला क्वेश्चन पूछ रहा है, who has been recently appointed as the chairman of the sixteenth finance commission. हाल ही में 16वें वित्त आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? फाइनेंस कमीशन का मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है? फाइनेंस कमीशन का मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है? फाइनेंस कमीशन का मेन ऑब्जेक्टिव होता है कि सेंटर और स्टेट के बीच में किस तरीके से जो टैक्स रेवेन्यू है या और जो भी रेवेन्यूज हैं वो किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट होंगे। तो किसको रिसेंटली अभी 16वें वित्त आयोग के चेयरमैन के रूप में चुना गया है? तो फाइनेंस कमीशन का जो मेजर पर्पस है, मेजर ऑब्जेक्टिव है, वो क्या है कि सेंटर और स्टेट, केंद्र सरकार और राज्य सरकारों के बीच में किस तरीके से जो टैक्स रेवेन्यू है वो डिवाइड होगा, ये फाइनेंस कमीशन बताएगी। फाइनेंस कमीशन का मेंशन आर्टिकल में कहां पर है? आर्टिकल 280, आर्टिकल 280 बात करता है फाइनेंस कमीशन की। ये आपसे पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो recently Arvind Panagariya, option C, इनको चुना गया है 16वें वित्त आयोग के चेयरमैन के रूप में। The correct answer is C.
बहुत ही बढ़िया भाई, सारे के सारे बच्चों ने सही आंसर दिया। जो लोग हिंदी में देखना चाहते हैं वो हिंदी में भी देख सकते हैं। इससे पहले ये नीति आयोग के वाइस चेयरमैन थे, इससे पहले ये नीति आयोग के वाइस चेयरमैन थे और रिसेंटली इनको सोलहवें वित्त आयोग के चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 45 second. Who is the current 2024 CEO of the Indian Cyber Crime Coordination Centre? Indian Cyber Crime Coordination Centre, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम आई फोर सी भी कहते हैं, आई सी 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 सी, तो इसको आई फोर सी के एक्रोनिम से भी जानते हैं। रिसेंटली किसको इसका सीईओ नियुक्त किया गया है? Thank you. आपको अपना सही आंसर कमेंट सेक्शन में लिखना है, वहां से ही जो पोल है वो आंसर को पिक कर लेगा। The correct answer is Rajesh Kumar. Rajesh Kumar ji को रिसेंटली आई फोर सी के सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है। The correct answer is B. 70% लोगों ने सही आंसर दिया। Indian cyber crime coordination centre, इसका बेसिक पर्पस क्या है? ये मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर आता है और इसका जो मेजर काम है वो क्या है कि किस तरीके से साइबर क्राइम से रिलेटेड जो घटनाएं होती हैं इंडिया में उनको कैसे रोका जाए। इसमें यह भी बताया गया था कि लगभग लगभग 10,500 करोड़ के आसपास का गबन किया गया है थ्रू साइबर क्राइम्स। इसका जो अमाउंट है बहुत बड़ा है, तो इसको कैसे रोका जाए इसके ऊपर ये इंस्टीट्यूशन काम करता है, Indian cyber crime coordination centre I four C. और रिसेंटली राजेश कुमार जी को इसका नया सीईओ चुना गया है। ये आपसे पूछा जा सकता है, पर्सनैलिटीज में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पश्चिम बंगाल सरकार ने किस नदी के तट पर एक चाय पार्क विकसित करने की योजना बनाई है? On the river of, on the bank of which river the West Bengal government has decided to inaugurate a tea park? What is the correct answer? The correct answer is B, Hooghly. Hooghly नदी के किनारे एक टी पार्क डेवलप किया जा रहा है। 92% लोगों ने इसका सही आंसर दिया है। बहुत ही खतरनाक।
On the banks of Hooghly River near Kolkata. Next question, किन दो संस्थाओं को खेल, राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार 2023 के प्राप्तकर्ता के रूप में चुना गया है? Which two entities have been selected as the recipients of राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार 2023? राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार 2023, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो रिसेंटली जो दो संस्थाएँ हैं, that is Jain University and Orissa Mining Corporation, इन दोनों को चुना गया है राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार 2023 के लिए। The correct answer is A. सबने गलत आंसर दिया। राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार किसको किसको दिया जाता है? कॉर्पोरेट एंटिटीज को दिया जाता है, चाहे वो पब्लिक सेक्टर में हो या प्राइवेट सेक्टर में हो। स्पोर्ट्स कंट्रोल बोर्ड्स को दिया जाता है, एनजीओज को दिया जाता है। एनजीओज मतलब नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन, ऐसी संस्थाएँ जो सरकारी संस्थाएँ नहीं हैं, जो प्रॉफिट के लिए काम नहीं करती। इसके अलावा स्पोर्ट्स बॉडीज को भी दिया जाता है जो स्टेट लेवल पे हो सकते हैं, नेशनल लेवल पे हो सकते हैं, and who have played a visible role in the area of sport promotion and development. Next, Shirshendu Mukhopadhyay, who recently won the 2023 Kuvempu Rashtriya Puraskar. ये लिटरेचर में दिया जाता है ये पुरस्कार, कुवेंपु राष्ट्रीय पुरस्कार। कुवेंपु कन्नड़, अ, भाषा के एक महान, अ, जो है लेखक थे और उन्हीं की मेमोरी में, उन्हीं के सम्मान में ये पुरस्कार दिया जाता है। उनका, अ, लैंग्वेजेस को जो कंट्रीब्यूशन है उसके आधार पर ये पुरस्कार दिया जाता है। तो रिसेंटली शीर्षेंदु मुखोपाध्याय जी को ये अवार्ड दिया गया है। ये बेसिकली किस भाषा से आते हैं, किस भाषा में इनका योगदान रहा है? एक बार जल्दी से कमेंट सेक्शन में फटाफट बताओ, कितने लोग आंसर कर पा रहे हैं। सिर्फ कुछ ही बच्चे मुझे दिख रहे हैं, बार-बार कमेंट कर रहे हैं। The correct answer is B, Bengal. B, Bengal. Farooq, Pintu, Avinash. तो ये एक, अ, प्रसिद्ध बंगाली राइटर हैं शीर्षेंदु मुखा-, मुखोपाध्याय, इनका नाम ध्यान रखिएगा। इन्होंने बंगला भाषा में बहुत सारा कंट्रीब्यूशन किया है और रिसेंटली इनको 2023 का कुवेंपु राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया है। कुवेंपु एक महान, अ, लेखक थे, ये कन्नड़ा पोएट थे कुवेंपु, और इन्हीं के सम्मान में यह पुरस्कार दिया जाता है।
Next, professor B R Kamboj, मैंने आपको हमेशा से बोला है कि जब भी आप current affairs से रिलेटेड क्वेश्चंस करते हैं तो current affairs के क्वेश्चन को भी पढ़ना आपके लिए उतना ही इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि कई बार जो इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में होती है उसी से क्वेश्चन बन सकता है, तो क्वेश्चन भी आपको बहुत ध्यान से पढ़ना पड़ेगा। Professor B R Kamboj, who has recently announced winner of 14th M S Swaminathan Award, is associated with which field? M S Swaminathan, ये हमने क्लास में काफी डिटेल में पढ़ा था। इनको भारत में फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन कहा जाता है। ग्रीन रेवोल्यूशन मतलब हरित क्रांति, फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन। इन्होंने जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स इंट्रोड्यूस करे थे, कई सारे वैरायटीज इंट्रोड्यूस करे थे जिससे पैदावार बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। और फाइनली हरित क्रांति के बाद, ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद इंडिया एक फूड में सेल्फ सफिशिएंट कंट्री बन पाया। रिसेंटली एम एस स्वामीनाथन जी का निधन भी हुआ है, तो इसीलिए ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। जिस क्वेश्चन में मैं आपको 5 स्टार रेटिंग दे दूं, आप समझ जाओ कि वो क्वेश्चन आपको डायरेक्टली एग्जाम में मिलने वाला है। तो ऑब्वियस सी बात है कि इन्होंने किस क्षेत्र में काम किया होगा, प्रोफेसर बी आर कंबोज ने, एग्रोनॉमी। सो इसका सही आंसर हो जाएगा ए। सबने गलत आंसर दिया भाई, ठीक है। इनको ये अवार्ड कहां पर दिया गया है? एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हुई है जिसकी थीम थी one health one world in Gwalior Madhya Pradesh. कई बार ये भी पूछ लेता है कि कहां पर ये अवार्ड दिया गया है। तो एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हुई ग्वालियर मध्य प्रदेश में जिसकी थीम थी one health one world, highlighting his impact on agriculture research and development. तो एग्रीकल्चर में रिसर्च और डेवलपमेंट में इन्होंने बहुत काम किया, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम एग्रोनॉमी कहते हैं। तो इनका कंट्रीब्यूशन किसमें था? एग्रोनॉमी में। और ऑब्वियस सी बात है, अगर आपको नहीं भी पता है, अगर एम एस स्वामीनाथन अवार्ड दिया जा रहा है और एम एस स्वामीनाथन जी का जो नाम है वो किससे जोड़ा जाता है? वो एग्रीकल्चर से जोड़ा जाता है, ग्रीन रेवोल्यूशन से जोड़ा जाता है। तो ये तो लॉजिकली आपको ये क्वेश्चन कर लेना चाहिए था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Who has been named as the president designate for the 29th session of the Conference of Parties? Conference of Parties, ये हमने क्लास में काफी डिटेल में डिस्कस किया है। कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, इसका बेसिक पर्पस क्या होता है?
तो ये जो, अ, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज है ये किसके अंतर्गत होती है? ये जो कॉन्फ्रेंस है, जो एनुअल कॉन्फ्रेंस है हर साल, ये United Nations Framework Convention on Climate Change, climate change के ऊपर यूनाइटेड नेशंस की जो संस्था काम करती है उसके अंतर्गत ये कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज हर साल कंडक्ट करी जाती है। और इस बार जो ट्वेंटी नाइन्थ कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज है वो कहाँ होने वाली है? COP 29 is going to be conducted in Baku. Baku एक जगह है अजरबैजान में, एक कंट्री है अजरबैजान। तो किसको रिसेंटली इसका प्रेसिडेंट डेजिग्नेट चुना गया है? मुख्तार बाबायेव। मुख्तार बाबायेव ये अजरबैजान के मिनिस्टर हैं, minister for ecology and natural resources. सबसे मजे की बात यह है कि ये दूसरे ऐसे पेट्रोकेमिकल एग्जीक्यूटिव हैं जो पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री में रह चुके हैं जिनको, अ, सीओपी 29 का प्रेसिडेंट डेजिग्नेट चुना जा रहा है। ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बी मुख्तार बाबायेव। कंट्री का नाम याद रखना, अजरबैजान पूछ सकता है आपसे। 33% लोगों ने सही आंसर दिया, सुधीर, करण। नेक्स्ट, कितने लोग फॉलो कर पा रहे हैं? एक बार जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए फॉलो कर पा रहे हैं कि नहीं। इसमें ज़्यादातर क्वेश्चंस जो है मेरे खुद के बनाए हुए क्वेश्चंस हैं, तो जो कंटेंट आपको मिल रहा है आप उसको रिलाई कर सकते हैं, ट्रस्ट कर सकते हैं, और ये आपके एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चंस पूछे जाएँगे, मैं बता रहा हूँ। रिसेंटली किस शहर में 2024 में पुलिस महानिदेशकों और महानिरीक्षकों का अखिल भारतीय सम्मेलन आयोजित किया गया था? In which city was the All India Conference of Director Generals and Inspector Generals of Police held in 2024? What is the correct answer? The correct answer is Jaipur. The correct answer is Jaipur. और इस कार्यक्रम को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने भी अटेंड किया था। Prime Minister Shri Narendra Modi attended the 58th All India Conference of Director Generals and Inspector Generals of Police on 6 and 7 January 2024 at Rajasthan International Centre, Jaipur. तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बी जयपुर। बी जयपुर। क्या हो गया भाई इसको? 18% लोगों ने सही आंसर दिया। उस्मान, करण। ये सबसे बढ़िया क्वेश्चन पूछा सिविल वॉरियर ने कि भाई पीडीएफ कहाँ मिलेगा। ये सबसे डिफिकल्ट क्वेश्चन था आज की क्लास का। पीडीएफ आपको मिलेगा मेरे पर्सनल टेलीग्राम चैनल पे, Ashutosh sir PW, Ashutosh sir PW, इसको आप सर्च करेंगे और इसको ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको क्लास के बाद पीडीएफ मिल जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। हाल ही में राजस्थान में एक योजना है जिसका नाम था फूड सिक्योरिटी स्कीम थी, previously known as Indira Rasoi Yojana. Recently उसका नाम बदला गया है। तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि उसका नाम बदल के क्या नाम रखा गया है। What is the new name of the food security scheme in Rajasthan previously known as Indira Rasoi Yojana? Rajasthan में खाद्य सुरक्षा योजना, जिसे पहले इंदिरा रसोई योजना के नाम से जाना जाता था, उसका क्या नाम रखा गया है? The correct answer is Shri Annapurna Rasoi Yojana. Shri Annapurna Rasoi Yojana, Indira Rasoi Yojana से नाम बदल के श्री अन्नपूर्णा रसोई योजना रख दिया गया है। बी इसका सही आंसर हो जाएगा। 83% लोगों ने सही आंसर किया। I hope कि आप लोग चीटिंग वगैरह नहीं कर रहे हो, ऑनेस्टली देना, क्योंकि यहाँ पर कोई आपको पुरस्कार नहीं मिलने वाला है, आपको अपनी खुद की तैयारी को चेक करना है। तो आप सही आंसर दे रहे हो ये ऑब्वियसली इंपॉर्टेंट है, बट उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि आप क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ो, आंसर को अच्छे से पढ़ो। ठीक है, तो इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, हो सकता है वो इस योजना के बारे में आपसे क्वेश्चन पूछ ले।
Indira Rasoi Yojana scheme is now officially called Shri Annapurna Rasoi Yojana. तो इसका नाम बदल के क्या रख दिया गया है? श्री अन्नपूर्णा रसोई योजना। और इस योजना का नाम बदलने के साथ ही साथ जो सब्सिडाइज मील पर प्लेट दिया जाता था, सब्सिडाइज का मतलब क्या होता है? डिस्काउंटेड रेट पे, जब सरकार अपनी तरफ से कुछ सहायता प्रदान करती है, जैसे जब आप गैस का सिलेंडर लेने जाते हैं तो उसमें कुछ सब्सिडी मिलती है, उसी तरीके से ये सब्सिडाइज्ड खाने की प्लेट है। तो इसका जो वेट है वो बढ़ा दिया गया है, 600 ग्राम कर दिया गया है। अंडर द न्यू नेम इसका जो वेट है प्लेट का, मतलब खाना बढ़ा दिया गया है। The government grant per plate has been raised from 17 to 22 rupees. पहले सरकार 17 रुपए देती थी, अब सरकार 22 रुपए देगी। However, the contribution required from the beneficiaries remains unchanged at 8 rupees per plate. But जो खाना खाएगा उसको सिर्फ कितना रुपया देना पड़ेगा? 8 रुपया देना पड़ेगा। चलो भाई नेक्स्ट, ऑपरेशन शैडो प्ले, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, थोड़ा इंटरेस्टिंग है। हाँ सिविल बेटा, ये सेकंड, ये सेकंड लेक्चर है जो वीकेंड के हम क्लासेस कर रहे हैं क्वेश्चन के लिए, उसका ये सेकंड लेक्चर है। लास्ट वीक एक लेक्चर हुआ था 7 दिन पहले, और आज दूसरा लेक्चर है। ऑपरेशन शैडो प्ले ये हाल ही में बहुत चर्चा में रहा था। तो ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट ने ये पाया है कि ये कई सारे ऐसे चैनल्स हैं, कई सारे ऐसे चैनल्स हैं, ऑनलाइन चैनल्स हैं, सोशल मीडिया चैनल्स हैं, जो कहीं ना कहीं से जो चाइनीज, अ, अ, फिलॉसफी है उसको प्रोपोगेट करते हैं और जो एंटी यूएस है, विच इज एंटी यूएस, और इसी को नाम दिया गया है ऑपरेशन शैडो प्ले, जो चाइना से जुड़ा हुआ है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए। 40% लोगों ने सही आंसर दिया। तो ये ऑस्ट्रेलिया की एक स्ट्रेटेजिक, अ, पॉलिसी इंस्टीट्यूट है जिसने ये पाया है कि यूट्यूब पे बहुत सारे ऐसे चैनल्स हैं, लगभग 30 के आसपास चैनल्स हैं जो प्रो चाइनीज व्यू पॉइंट्स को प्रोपोगेट करते हैं और यूएस को क्रिटिसाइज करते हैं। इस, इस इन्वेस्टिगेशन को नाम दिया गया है operation shadow play. Alka Singh fun fiesta बेटा, ऐसा क्या लिख रहे हो जिसको डिलीट करना पड़ रहा है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन।
What is the primary source of new jet fuel recently developed by Firefly Green Fuels? देखो नाम भी इंपॉर्टेंट है, हो सकता है नाम से क्वेश्चन पूछ ले। Firefly, Firefly Green Fuels, हाल ही में फायरफ्लाई ग्रीन फ्यूल्स द्वारा विकसित नए जेट ईंधन का प्राथमिक स्रोत क्या है? ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। इसने एक नया ईंधन जो है बनाया है, किसके लिए? जेट फ्यूल के लिए। The correct answer is human sewage. Human sewage. The correct answer is human sewage. B, human sewage. 12% लोगों ने सही आंसर दिया। Avinash Roy. A new aviation firm has pioneered a jet fuel made entirely from the human sewage. जो ह्यूमन सीवेज होता है, ह्यूमन एक्सक्रीटा होता है, उससे बनाता है। The scientists at the laboratory, uh, in Gloucestershire have successfully converted the waste into kerosene. इन्होंने वेस्ट को किसमें कन्वर्ट करने की कोशिश करी है? केरोसिन में। देख लो भाई इंसान कहां से कहां पहुंचता जा रहा है। Who has been selected as the new president of Taiwan? New president of Taiwan. New president of Taiwan. The correct answer is, the correct answer is William Pai. Sorry, William Lai. William Lai. हाल ही में जो चुनाव हुए थे प्रेसिडेंट के, उसमें इनको ताइवान का प्रेसिडेंट चुना गया है। 44% लोगों ने सही आंसर दिया। उस्मान, सुधीर, करण, सुमन, कुछ बच्चे बढ़िया कर रहे हैं। इनका एक और नाम भी है लाई चिंग ते। लाई चिंग ते थोड़ा याद करने में डिफिकल्ट है, लेकिन याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ सकता है। ये किस पॉलिटिकल पार्टी से, अ, आते हैं? From Democratic Progressive Party. Democratic Progressive Party. इन्होंने रिसेंटली ताइवान का प्रेसिडेंशियल इलेक्शन जीत लिया गया है, despite the warnings not to vote for him from China. जबकि चाइना ने ये धमकी देने की कोशिश करी कि इनको वोट ना दो, बट फिर भी ये वहां के प्रेसिडेंट बन गए। तो ये सब इंपॉर्टेंट चीजें आप नोट कर लीजिएगा, नोट्स बनाते जाइएगा, जो जो इंपॉर्टेंट है उसको नोट्स बनाते जाइएगा, उसी को रिवाइज करिएगा, एग्जाम में बहुत मदद मिलेगी आपको। पूछ रहा है next question, Khelo India para games के उद्घाटन संस्करण में कौन सा राज्य शीर्ष प्रदर्शन करने वाला राज्य बनकर उभरा है? Which state has emerged as the top performing state in the inaugural edition of the Khelo India para games? Khelo India para games के जो ओरिएंटेशनल एडिशन है उसमें कौन सा राज्य टॉप परफॉर्मर बन के उभरा है? The correct answer is C Haryana. The correct answer is C Haryana. तो इसमें हरियाणा जो है वो नंबर वन पे है मेडल जीतने के हिसाब से, और इसने टोटल 105 मेडल जीते हैं जिसमें से 40 गोल्ड हैं। एक टोटल 105 मेडल जीते हैं जिसमें 40 गोल्ड हैं। इसके अला-, इसके बाद सेकंड नंबर पे जो परफॉर्मेंस के हिसाब से वो उत्तर प्रदेश और थर्ड नंबर पे तमिलनाडु। तो याद रखिएगा, खेलो इंडिया पैरा गेम्स में हरियाणा नंबर वन पे, उत्तर प्रदेश सेकंड नंबर पे और तमिलनाडु थर्ड नंबर पे। पूछ सकता है वो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा सी हरियाणा। अच्छा ये कट जाता है क्या कुछ? सी हरियाणा, बहत्तर प्रतिशत लोगों ने सही आंसर दिया। भाई तुम लोग चीटिंग तो नहीं कर रहे हो? एक बार सही सही बताओ कमेंट सेक्शन में। कोई ऐसा तो नहीं है कि गूगल से चीटिंग वीटिंग कर रहे हो? देखो यहाँ कोई पुरस्कार नहीं मिलेगा, ठीक है। अंत में जीत उसी की होगी जो क्लास को ध्यान से अटेंड कर रहा है, जो ये नहीं कि फटाफट से देखा। जिस तरीके के मुझे आंसर्स मिल रहे हैं, सत्तर प्रतिशत, सौ प्रतिशत, गजब ही तैयारी चल रही है भाई तुम लोगों की। तुम लोग तो फोड़ दोगे, कंपटीशन हाई कर दोगे भाई। <clears throat> ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन आपको अपने SSC JE या और किसी ना किसी एग्जाम में जरूर देखने को मिलेगा। जिस क्वेश्चन में मैं फाइव स्टार लगा दूँगा उसको आप समझ लेना, लिख लेना कि वो आपको एग्जाम में क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा, उसमें कोई भी डाउट नहीं है, ठीक है। What is the correct answer? The correct answer is Bangladesh. पूछ रहा है हाल ही में कौन सा देश अंडर 19 एशिया कप 2023 का विजेता बना? Under 19 Asia cup, the correct answer is D Bangladesh. D Bangladesh. सिर्फ तेईस प्रतिशत लोगों ने सही आंसर दिया, नरेंद्र नाथ, करण और उस्मान।
इसने किसको हराया है? इसने यूनाइटेड अरब एमिरेट्स को एक सौ पंचानवे रन से हराया। बांग्लादेश ने यूनाइटेड अरब एमिरेट्स को एक सौ पचानवे रन से हराया। This was Bangladesh first under 19 Asia Cup title. ये पहला टाइटल है अंडर 19 एशिया कप का बांग्लादेश के लिए, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट किसको घोषित किया गया? शिबली। शिबली। हो सकता है वो आपसे कुछ ना पूछे, यही पूछ ले, who was the player of the tournament for under 19 Asia Cup, तो उसका सही आंसर है शिबली। बात समझ में आ रही है? नेक्स्ट क्वेश्चन, छठे रविन्द्रनाथ टैगोर साहित्यिक पुरस्कार से किसको सम्मानित किया गया है? Who has been awarded the six Rabindranath Tagore literary prize? What is the correct answer? ये क्वेश्चन भी वैसे इंपॉर्टेंट है, इसको भी फाइव स्टार दे सकते हो। जिस जिस क्वेश्चन में मैं फाइव स्टार लिखूँगा इसका मतलब वो आपके एग्जाम में आने की संभावना बहुत ज़्यादा रखता है। उसको आप बहुत सीरियसली लीजिएगा, उसके नोट्स बना लीजिएगा, उसको टाइमली रिवाइज करते रहिएगा। जब भी टाइम मिले, नहीं मन लग रहा है, कुछ पढ़ने का मन नहीं कर रहा है, उठाया रिवाइज कर लिया, <clears throat> ठीक है। What is the correct answer? The correct answer is Sukrita Paul. C Sukrita Paul. इनको छठा रविन्द्रनाथ टैगोर साहित्यिक पुरस्कार दिया गया है, इससे सम्मानित किया गया है। 25% लोगों ने सही आंसर दिया, करण और फारूक। इनकी एक बड़ी मशहूर किताब है और उसका नाम है salt and pepper selected poems. Salt and pepper selected poems, ठीक है, सुकृता पॉल कुमार। तो ये बुक का नाम भी याद रखना, कई बार वो आपसे डायरेक्ट प्राइस ना पूछ के बुक का नाम पूछ लेता है। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो, 45 सेकंड है। पूछ रहा है कि कौन, आ, कौन सा प्लेटफॉर्म डेवलप किया गया है नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के द्वारा जो seamless transfer of medical claims data between insurers and health care providers करता है। मतलब जिसने इंश्योरेंस कराया है, है ना, और जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर है, जो हेल्थ सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है, उनके बीच में कौन जो है वो डेटा को, मेडिकल क्लेम का जो डेटा है उसको सीमलेसली ट्रांसफर करता है, बिना किसी अवरोध के ट्रांसफर करता है, नेशनल हेल्थ अथॉरिटी।
ये भी अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। मैं सारे क्वेश्चंस में नहीं पाँच स्टार दे रहा हूँ, देखो जो इंपॉर्टेंट है उसी में दे रहा हूँ। इसका सही आंसर हो जाएगा national health claims exchange, H C X. B is the correct answer, B is the correct answer. Mohammad, Karan, Sudhir, Surjeet, Avinash, Farooq, Alka, काफी लोगों ने दिया। तो कौन-कौन सी संस्थाएँ इसको मिलकर पब्लिश कर रही हैं? नेशनल हेल्थ अथॉरिटी, ठीक है, insurance regulatory and development authority of India IRDAI, ये दोनों मिलकर इसको पब्लिश कर रहे हैं। And the name is national health claim exchange. ये एक तरीके का डिजिटल हेल्थ क्लेम प्लेटफॉर्म है जो इंश्योरेंस करने वाले और जो मेडिकल हेल्थ प्रोवाइडर कंपनीज हैं, हॉस्पिटल्स हैं, उनके बीच में डेटा को ट्रांसफर करता है। <coughs> नेक्स्ट, किस राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने मोबाइल ऐप जनवाणी कलुष्य निर्वाणी, जनवाणी कलुष्य निबरानी, थोड़ा डिफिकल्ट नाम है, जनवाणी कलुष्य निबरानी, इस नाम से एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। मोबाइल ऐप का नाम क्या है? जनवाणी कलुष्य निबरानी। तो किसके आधार पे होगा ये? कहीं ना कहीं पोल्यूशन से रिलेटेड होगा, क्योंकि कोई स्टेट का पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड इसको लॉन्च कर रहा है, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं पोल्यूशन को रोकने के लिए, पोल्यूशन के जो दुष्प्रभाव हैं उनको रोकने के लिए ये काम करेगा। The correct answer is Telangana. The correct answer is Telangana, C Telangana. अस्सी प्रतिशत लोगों ने सही आंसर दिया। सुधीर, करण, अविनाश, अलका, फारूक, प्रिया, अभि, शिवम। चलिए ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है, the first ever world basketball day was celebrated on December 21 to commemorate which of the following. हाल ही में पहला वर्ल्ड बास्केटबॉल डे मनाया गया है। कब मनाया गया है? 21 दिसंबर को। ये दिन याद रखिएगा, हो सकता है वो आपसे ये भी पूछ ले कि पहला वर्ल्ड बास्केटबॉल डे कब मनाया गया, 21 दिसंबर को। तो ये किसकी याद में मनाया गया? The correct answer is James Naismith. The correct answer is Doctor James Naismith. The NBA has commemorated the inaugural World Basketball Day, a global initiative established by United Nations on 23rd August during the FIBA, FIBA World Cup. This day marking the anniversary of Dr. James Naismith introduction of basketball at the Springfield YMCA in 1891. It will be observed annually on 21st December. तो जेम्स नाइस्मिथ ने पहली बार बास्केटबॉल को इंट्रोड्यूस किया था और उन्हीं की याद में वर्ल्ड बास्केटबॉल डे मनाया जाएगा। कब मनाया जाएगा? 21 दिसंबर को मनाया जाएगा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ए। 50% लोगों ने सही आंसर दिया, चलो कोई बात नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए फटाफट। पूछ रहा है कि कौन सा बैंक है जिसने रिसेंटली एक क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है, कॉर्पोरेट क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है, और ये इंडिया का पहला कॉर्पोरेट क्रेडिट कार्ड है, India first corporate credit card, जो यूपीआई इंटीग्रेशन अलाउ करता है, और इसका नाम है ई स्वर्ण। ई स्वर्ण। The correct answer is B, IndusInd Bank. B, IndusInd Bank. 9% लोगों ने सही आंसर दिया, बाकी सबने गलत। उस्मान ने सिर्फ सही आंसर दिया। इंडसइंड बैंक ने रिसेंटली ई स्वर्ण क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है। इसकी क्या खूबियत है? The card facilitates smooth transaction at merchant outlets and allow users for the flexibility to make UPI payments by linking the card with UPI enabled apps. In Mumbai, IndusInd Bank has launched IndusInd Bank e-Swarna, India's first corporate credit card on RuPay network. India's first corporate credit card on RuPay network. ठीक है, तो आप इस क्रेडिट कार्ड को नॉर्मली जैसे अपने डेबिट कार्ड को यूपीआई में कनेक्ट करते हैं, कनेक्ट कर सकते हैं और ट्रांजैक्शंस कर सकते हैं।
ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भैया, इसको मिलेंगे पाँच star. Twinkle twinkle little star how I wonder what you are. ये कविता जिसने भी लिखी है उसको चरण स्पर्श। किसी भी लैंग्वेज में कोई भी देश हो, शायद ही कोई बच्चा होगा जो शायद इस कविता को नहीं पढ़ता है। और बहुत इमोशनल है कविता ये। मेरी छोटी वाली बेटी और जो बड़ी वाली बेटी है वो भी जब छोटी थी तो जब मैं ये गाना सुनता था तो गाना बहुत फिलॉसफी है इस गाने में। तो पाँच स्टार मिलेंगे दोस्त इस क्वेश्चन को भी, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। पूछ रहा है कि भारत अपना खुद का जीपीटी कार्यक्रम शुभारंभ करना चाहता है, तो कौन सा इंस्टीट्यूट है जो रिलायंस जियो के साथ मिलके इस पे काम करेगा for Bharat GPT? What is the correct answer? The correct answer is IIT Mumbai. Jio की बात हो रही है तो आईआईटी मुंबई की संभावना ज्यादा लग रही थी। सतहत्तर प्रतिशत लोगों ने सही आंसर दिया है। चलिए next question, Martand sun temple is located in which state और यूनियन टेरिटरी? मार्तंड जो है ये सूर्य का ही एक पर्यायवाची होता है, तो ये भगवान सूर्य का ही एक मंदिर है। ये पूछ रहा है ये कहां पर है। ये मंदिर अभी रिसेंटली चर्चा में था और ये मंदिर जो है ये एक प्रोटेक्टेड मंदिर है। It is a protected temple by ASI. ASI means Archaeological Survey of India. जितनी भी हमारी पुरानी इमारतें हैं, धरोहरें हैं, मंदिर हैं या ऐसी और भी कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर्स हैं, उनको प्रोटेक्ट करने का काम कौन करता है? Archaeological survey of India. तो एएसआई के द्वारा ये प्रोटेक्टेड मंदिर था, बट कुछ लोगों ने इन रेगुलेशंस को जो है बाईपास करने की कोशिश करी just because of their emotions and feelings. उस दिन जिस दिन बाईस तारीख को 22 january जब अयोध्या में भगवान श्री राम जी के मंदिर का इनॉग्रेशन किया गया था, सेम दिन, तो ये चर्चा में था। ये मंदिर कहां पर है? ये मंदिर जम्मू एंड कश्मीर में है। Martand Surya temple, it is in Jammu and Kashmir. तो इसका सही आंसर है सी। अट्ठावन प्रतिशत लोगों ने सही आंसर दिया।
ठीक है, चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखो फिर से आ गया twinkle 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 little star how I wonder what you are. 5 star. Women's single title in Australian Open 2023, पूछेगा ही पूछेगा, no doubt about it. Question रखा हुआ है आपके एग्जाम में ये। Australian Open 2024 women's single title ये किसने जीता है? What is the correct answer? The correct answer is Aryna Sabalenka. Aryna Sabalenka ये कहां से आती हैं? ये बेलारूस से आती हैं। बेलारूस एक कंट्री है, ये वहां से आती हैं। और पिछले लगभग लगभग 10 साल के आसपास ये पहली महिला है जिन्होंने इस खिताब को जीता है। The correct answer is B, Aryna Sabalenka. 100% लोगों ने सही आंसर दिया भाई, बहुत ही खतरनाक। Aryna Sabalenka blew China Zheng Qinwen, China Zheng Qinwen, ये भी नाम याद रखना, पूछ लेता है कभी कभी। Australian Open title and she is the first women to do so in more than a decade. पिछले 10 सालों में ऐसा करने वाली ये पहली महिला है। इससे पिछली बार, the last time the tournament witnessed successful women's title defense was in 2013. इससे पहले 2013 में, और वो भी एक बेलारूस की ही, अ, अ, थी लेडी जिन्होंने ये सम्मान अचीव किया था। आज से ठीक 10 साल पहले के आसपास की बात है। आर्यन सबालेंका ये जो है ये एक बेलारूस से आती हैं, ठीक है, ये प्रोफेशनल, अ, टेनिस प्लेयर हैं। She is former world number 1 in both singles and doubles by women's tennis association. ये इससे पहले वर्ल्ड की नंबर 1 जो है टेनिस प्लेयर रह चुकी हैं, सिंगल्स में भी डबल्स में भी बाय वुमेन्स टेनिस एसोसिएशन। इसके अलावा इन्होंने 2 मेजर सिंगल टाइटल्स भी जीते हैं, जिसमें एक क्या है the 2023 and 2024 Australian Opens and two major double titles, two major double titles जिसमें 2019 का यूएस ओपन है और 2021 का ऑस्ट्रेलियन ओपन है, बोथ पार्टनरिंग एलिस मर्टेन्स। ठीक है, आई थिंक इतनी इंफॉर्मेशन सफिशिएंट है, इससे वो पूछ ही लेगा कहीं ना कहीं। जो लोग हिंदी में देखना चाहते हैं वो पीपीटी मिलेगी तो वहां से देख लेंगे। Who has been appointed as the first women chief secretary of Uttarakhand? किसको उत्तराखंड की सेक्रेटरी के रूप में पहली महिला के रूप में हाल ही में चुना गया है?
यस करण, ठीक है। So what is the what is the name? The name is Radha Raturi. Radha Raturi ये एक आईएएस ऑफिसर हैं और रिसेंटली इनको चीफ सेक्रेटरी, मतलब जो सबसे बड़ा एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर होता है उत्तराखंड का, वो बनाया गया है चीफ सेक्रेटरी। चीफ सेक्रेटरी जो होता है ये राज्य का सबसे बड़ा, काफी बच्चों ने सही आंसर दिया, बहुत बढ़िया, सबसे बड़ा सीनियर मोस्ट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर होता है। इन्होंने किसको रिप्लेस किया? इन्होंने सुखबीर सिंह संधू जी को रिप्लेस किया है, सुखबीर सिंह संधू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। रिसेंटली पहला जो है स्नो लेपर्ड सर्वे हुआ है। स्नो लेपर्ड, स्नो मीन्स बर्फ, लेपर्ड मतलब तेंदुआ, बर्फ में रहने वाले तेंदुआ की गिनती करी गई है। Snow leopard population assessment in India, इस संस्था ने चार साल लगे इस काउंटिंग में, और उसके बाद जो रिपोर्ट आई है उसके हिसाब से पूछ रहा है कौन सा राज्य है जिसमें highest number of snow leopards हैं, कौन सा राज्य है जिसमें highest number of snow leopards हैं। तो टोटल जो काउंटिंग आई है वो लगभग 718 स्नो लेपर्ड्स जो हैं वो इंडिया में हैं, और इसमें से लद्दाख में सबसे ज्यादा है। लद्दाख जो है वो नंबर वन पे है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए लद्दाख। 90% लोगों ने सही आंसर दिया, चलो भाई बहुत बढ़िया। तो टोटल कितने हैं? 718 हैं, और इसमें सबसे ज्यादा कहाँ है? लद्दाख में है, 477, 477। इसके बाद सेकंड नंबर पे उत्तराखंड है 124, उसके बाद हिमाचल प्रदेश 51, फिर अरुणाचल प्रदेश 36, सिक्किम 21 एंड जम्मू एंड कश्मीर 9। सबसे मतलब ये जो लिस्ट है इसमें इन जो राज्यों के नाम लिखे हैं उसमें जम्मू कश्मीर सबसे लास्ट में है। अच्छा, किसने ये गणना करी थी? मैसूर की एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है नेचर कंजर्वेशन फाउंडेशन। नेचर पूछ सकता है ना किस संस्था ने ये काम किया, तो दो संस्थाओं ने मिलकर काम किया, नेचर कंजर्वेशन फाउंडेशन और wild life institute of India Dehradun, इन दोनों ने मिलकर ये गणना करी। प्रोजेक्ट स्नो से रिलेटेड, स्नो लेपर्ड से रिलेटेड वो पूछ सकता है ये कब स्टार्ट हुआ, ये 2009 में स्टार्ट हुआ। अगर International Union for Conservation of Nature IUCN list की हम बात करें तो जो इसकी रेड लिस्ट है उसमें जो थ्रेटेंड स्पीशीज की जो रेड लिस्ट है उसमें स्नो लेपर्ड को किस कैटेगरी में रखा गया है? वल्नरेबल, वल्नरेबल कैटेगरी में रखा गया है, मतलब चिंताजनक है। The snow leopard commonly known as ounce, तो इसका जो पुराना नाम है स्नो लेपर्ड का, कई बार वो ये सब भी इस तरीके के क्वेश्चंस पूछ लेता है, वो है ounce. And the species is native to the mountain ranges of central and South Asia. तो ये बेसिकली पहाड़ों में रहने के लिए इन्होंने अपना अनुकूलन कर लिया है, ये रह लेते हैं, ठंडी जगह पे भी रह लेते हैं, इसीलिए इनका नाम भी पड़ा है स्नो लेपर्ड। मैं फिर से बता देता हूं, देखो जिन लोगों को भी डाउट है थोड़ा सा भी, हर सैटरडे शाम को सात बजे engineers wallah के इस चैनल पे मैं आपको मिलूंगा, सात से आठ, थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है, मतलब सात का आठ हो सकता है, पाँच दस मिनट प्लस माइनस हो सकता है, और हम इसमें पूरे हफ्ते का current affairs डिस्कस करेंगे। चलो next question, Dogri dance, folk dance. Folk dance क्या होता है? जो लोक नृत्य होता है उसको फोक डांस कहते हैं। जैसे क्लासिकल डांस फॉर्म होते हैं, जैसे भरतनाट्यम हो गया, कुचिपुड़ी हो गया, कथकली हो गया, और भी बहुत सारे हैं। इसी तरीके से फोक डांस जो होते हैं वो लोक नृत्य होते हैं, किसी स्टेट के स्पेसिफिक नृत्य होते हैं जो उस छोटे से रीजन में ही बहुत ज़्यादा जो है वो फेमस होते हैं, प्रचलित होते हैं। तो पूछ रहा है डोगरी फोक डांस किस राज्य से रिलेटेड है? तो अगर आपको थोड़ा बहुत हिस्ट्री पता होगी, अगर आपने पढ़ा होगा, तो आप वहीं से पहचान लोगे कि जो डोगरी है वो कहाँ से रिलेटेड है, जम्मू एंड कश्मीर से रिलेटेड है। जम्मू एंड कश्मीर से रिलेटेड है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, जम्मू। तीस प्रतिशत लोगों ने सही आंसर किया। इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं और ये क्यों चर्चा में था, क्योंकि अभी रिसेंटली जो केंद्र सरकार है उसने पद्मश्री अवार्ड दिया है। किसको दिया है? जो जम्मू की डोगरी फोक डांस की एक महान आर्टिस्ट हैं, उनका नाम है रुमालो राम। ये भी आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, रुमालो राम, इनको पद्मश्री अवार्ड रिसेंटली दिया है यूनियन गवर्नमेंट ने, तो इसलिए वो आपसे पूछ सकता है। ये डांस फॉर्म होता कैसे? इसमें एक ग्रुप में आर्टिस्ट होते हैं और उसमें उनका एक मेन लीडर होता है, तो वो गाता भी रहता है और डांस भी करता रहता है, और जो बाकी के लोग होते हैं वो बैठ भी सकते हैं, खड़े भी हो सकते हैं, और वो अपना छोटे मोटे यंत्र बजाते रहते हैं। इस तरीके से इस फोक डांस को किया जाता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय सेना में सूबेदार का पद प्राप्त करने वाली पहली महिला कौन है? Who has become the first woman to hold the rank of Subedar in Indian Army? इसका सही आंसर क्या है? What is the correct answer? The correct answer is Preeti Rajak. Preeti Rajak ये रिसेंटली प्रमोट करी गई हैं और ये एक uh, काफी अच्छी खिलाड़ी भी हैं। ये ट्रैप शूटिंग में बड़ा अच्छा करती हैं, अच्छी प्लेयर हैं और ये स्पोर्ट्स में भी रिप्रेजेंट करती हैं और ये पहली महिला हैं जिनको हवलदार के पद से प्रमोट करके सूबेदार बना दिया गया है और ये ऐसा करने वाली पहली महिला है। काफी लोगों ने सही आंसर दिया, इसका मतलब आप लोग सही डायरेक्शन में हो। तो ये बेसिकली कहाँ से है? ये मध्य प्रदेश से है। प्रीति रजक जो है ये कहाँ से हैं? ये मध्य प्रदेश से हैं, शार्प शूटर हैं। हवलदार प्रीति रजक जो है इनको ट्रैप शूटिंग का भी जो है इनको विद्या आती है और इनको रिसेंट सूबेदार बना दिया गया है। चलिए नेक्स्ट, नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट, गुट निरपेक्ष आंदोलन। नाइनटीन्थ नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट समिट कहां पर हेल्ड हुई है? नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट है क्या, थोड़ा सा इसका मैं हिस्ट्री आपको बता देता हूं, वैसे हो सकता है कुछ लोगों को पता भी होगा। 1939 से 1945 ये सेकेंड वर्ल्ड वॉर चली, सेकेंड वर्ल्ड वॉर चली। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर कब से कब तक चली? लगभग 1914 से 1919, ये थी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर।
ठीक है, तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद क्या हुआ कि काफी कुछ जो यूरोप का क्षेत्र था, यूरोप के जो काफी सारे देश थे वो बहुत बुरी तरीके से प्रभावित हुए थे, क्योंकि सारे के सारे जितने भी ये first world war, second world war, ये कहाँ हुआ? ये यूरोप के आसपास के देशों में हुआ। तो अमेरिका इससे बचा रह गया। तो 1945 से लेके और उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ इक्यानवे में क्या हुआ था? डिसइंटीग्रेशन ऑफ यूएसएसआर। रशिया का जो पहले नाम था वो क्या था? यूएसएसआर, जिसको सोवियत यूनियन भी कहा जाता है। तो इस समय तक क्या हुआ, अमेरिका और रशिया जो आज का नाम है, इससे पहले क्या नाम था? यूएसएसआर या सोवियत यूनियन, इनके बीच में शीत युद्ध चलता था, जिसको हम क्या बोलते हैं? Cold war. कोल्ड वॉर क्यों बोलते हैं, शीत युद्ध क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये दोनों देश कभी भी आमने सामने आके युद्ध नहीं करते थे, किसी तीसरे देश में कहीं पर ये पीछे से हेल्प करते थे। पीछे से क्यों नहीं करते थे सामने से युद्ध? क्योंकि इनको दोनों को पता था कि अगर इन दोनों के बीच में कभी भी डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन हुआ तो दोनों ही देशों के लिए ये बहुत ज्यादा नुकसानदायक होगा, क्योंकि दोनों के दोनों क्या है, न्यूक्लियर कैपेबल है। और जब न्यूक्लियर वॉर की बात आती है तो उसके लिए एक शब्द यूज होता है, उसका नाम है मैड। किसमें आती है? न्यूक्लियर वॉर अगर कभी भी होती है दो देशों के बीच में तो उसको बोलते हैं मैड। मैड का मतलब क्या है? Mutually agreed destruction. तुम हमको मारो, हम तुम्हें मारेंगे, दोनों तबाह हो गए, खत्म। ठीक है, तो इसलिए देश कभी सामने आई नहीं, हमेशा किसी तीसरे देश के थ्रू ये पीछे से हेल्प करके लड़ते थे। तो ये जो समय था ये गुटबंदी का समय हो गया। कुछ देश अमेरिका की तरफ चले गए, कुछ देश रशिया की तरफ चले गए, बट कुछ देश ऐसे थे जिन्होंने कहा कि नहीं, हम गुट निरपेक्ष रहेंगे, नॉन अलाइनमेंट, हम अलाइन नहीं होंगे। बाइपोलर वर्ड था उस समय, कैसा वर्ड था? बाइपोलर। या तो अमेरिका का साथ दो या रशिया का साथ दो, दोनों में से किसी एक का साथ देना है। और इसमें भारत का बहुत बड़ा योगदान था। Yes Karan, you are right, Bharat का बहुत बड़ा योगदान था इसमें। तो नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट बेसिकली गुट निरपेक्षता की बात करता है कि हम किसी गुट में नहीं बंधेंगे। तो ये जो समिट है ये कहां पर हुई है? ये, ये कंपाला में हुई है। ये युगांडा में एक जगह है कंपाला, वहां पर हुई है। अभी इसके बारे में हम देखेंगे थोड़ा सा और। पचास प्रतिशत लोगों ने सही आंसर दिया।
ठीक है, तो ये कहाँ पर हुई है? कंपाला, और ये जगह है कहाँ पर? युगांडा में। इसकी शुरुआत कहाँ से हुई थी? तो 1961 में, 1961 में इसकी स्थापना हुई और इसके पीछे का बैकग्राउंड क्या था? एक कॉन्फ्रेंस हुई थी बांदुंग कॉन्फ्रेंस इन 1955। वो इसमें यही बात कही गई थी जो मैंने अभी आपको बताई कि हम गुट निरपेक्ष रहेंगे, बांदुंग कॉन्फ्रेंस। और इसके बाद 1961 में कुछ देशों ने मिलकर, जिसमें कौन-कौन थे, जिसमें यूगोस्लाविया के प्रेसिडेंट थे जोसेफ ब्रॉस टीटो, इजिप्ट के प्रेसिडेंट थे गमल अब्देल नसीर, इंडिया से हमारे पूर्व प्रधानमंत्री, पहले प्रधानमंत्री Jawaharlal Nehru, president of Indonesia Sukarno and president of Ghana Kwame Nkrumah, इन सबने मिलकर इसकी स्थापना करी। 2019 अक्टूबर की अगर हम बात करें तो इसमें लगभग 120 मेंबर हैं। ठीक है, चलो next question, next question, world leprosy day कब मनाया जाता है? ये शायद हमने पहले क्वेश्चन किया भी है, हाँ ये क्वेश्चन शायद हमने किया हुआ है, चलो कोई बात नहीं। वर्ल्ड लेप्रोसी डे, विश्व कुष्ठ रोग दिवस कब मनाया जाता है? इसका करेक्ट आंसर है 30 जनवरी। वैसे इसका जो लॉजिक है वो लॉजिक ये है कि लास्ट संडे ऑफ जनवरी, जनवरी का जो लास्ट संडे होगा उस दिन मनाया जाएगा, बट भारत में 30 जनवरी को इसलिए मना लेते हैं। इसका सही आंसर है सी, 80% लोगों ने सही आंसर दिया है। उसका रीजन है कि महात्मा गांधी जी को एक ट्रिब्यूट देते हुए इस दिन मनाया जाता है, क्योंकि वो, अ, लेप्रोसी से प्रभावित जो लोग थे उनके प्रति वो बहुत कंपैशन रखते थे, करुणा रखते थे। ठीक है, अच्छा लेप्रोसी का एक और नाम भी है, हैंसन डिजीज। कई बार इस तरीके के नाम भी वो आपके एग्जाम में पूछ सकता है। Next, technical textile refers to, technical textile क्या होता है? Technical textile refers to what?
देखो इस तरीके के क्वेश्चंस वो आपसे क्यों पूछ सकता है, क्योंकि जहां पर कंफ्यूजन है, ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी से बेस्ड क्वेश्चंस है, जहां पर कंफ्यूजन है, जहां पे आपके मन में दुविधा हो सकती है, डाउट क्रिएट हो सकता है, उस तरीके का वो आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है। Technical textile refers to what? अब टेक्सटाइल से आपको क्या लगेगा कि ये कहीं ना कहीं टेक्सटाइल से रिलेटेड है, बट ये नॉर्मल टेक्सटाइल नहीं है। टेक्निकल टेक्सटाइल एक इस तरीके का टेक्निकली एडवांस टेक्सटाइल है जो बहुत सारे फंक्शनल पर्पसेस में यूज होता है। फंक्शनल पर्पस क्या हो गया, जैसे ऑटोमोबाइल में यूज होगा, एग्रीकल्चर में यूज होगा, मतलब कुछ ना कुछ उसकी कॉमर्शियल वायबिलिटी होगी, कुछ स्पेसिफिक काम होगा। तो ये नॉर्मल जो अप्रैल होता है उस तरीके का नहीं है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, B. B is the correct answer. सत्तावन प्रतिशत लोगों ने इसका सही आंसर किया। So technical textile includes textiles for automotive, uh, automotive applications, medical textile, for example implants, geotextile, reinforcements, agrotextile जो एग्रीकल्चर में यूज किए जाते हैं, फिर protective clothing for example heat और रेडिएशन से बचने के लिए, जैसे फायर फाइटर हो गए। इसके अलावा और भी मतलब कुछ ना कुछ इसकी स्पेसिफिक एप्लीकेशन होगी, उसको हम बोलते हैं technical textile. Maratha military landscape ये क्या है? मराठा मिलिट्री लैंडस्केप ये क्या है? ये रिसेंटली चर्चा में था। What is the reason why it was in news? What is the correct answer? The correct answer is C, both A and B. Recently India ने अपनी तरफ से यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट के नॉमिनेशंस में मराठा मिलिट्री लैंडस्केप के कुछ किले हैं उनको नॉमिनेट किया है। ये जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स की लिस्ट होती है उसको कौन बनाता है? वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स की list United Nations Educational Scientific and Cultural Organization, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम क्या बोलते हैं, यूनेस्को। तो इंडिया ने अपनी तरफ से बारह किले हैं आर्यन कुमार बेटा समझना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, फिर एग्जाम में सही होना चाहिए, ठीक है। तो इसमें 12 किले हैं जिनको नामांकित किया गया है वर्ल्ड हेरिटेज साइट के लिए, तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा, दोनों सही है। बहुत बढ़िया। इंडिया में अगर हम आज की बात करें तो टोटल 42 वर्ल्ड हेरिटेज साइट हैं। हेरिटेज साइट का मतलब क्या होता है? देखो बेसिकली हेरिटेज का मतलब ये होता है कि जो हमारी इतिहास से हमको मिले हैं, है ना। तो ये ऐसी संपत्ति है वो कई तरीके की हो सकती है। हो सकता है वो उसका कुछ हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस हो, हो सकता है उसका कुछ नेचर से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंस हो। तो इंडिया में टोटल ऐसी जो साइट्स हैं, वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं, टोटल कितनी है? 42 हैं। इसमें से 34 जो है वो कल्चरल साइट्स हैं, कहीं ना कहीं हिस्टोरिकल उनका सिग्निफिकेंस है। 7 नेचुरल साइट हैं और एक साइट जो है वो मिक्स्ड है, जो कल्चरल भी है और नेचर से भी रिलेटेड है। डिजिटल डिटॉक्स इनिशिएटिव किस राज्य ने इसको रिसेंटली शुरू किया है? डिजिटल डिटॉक्स, डिजिटल डिटॉक्स का मतलब क्या है? आपने अपने घर में भी देखा होगा, आसपास भी देखा होगा कि बहुत सारे लोग जो है मोबाइल में बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व रहते हैं, खास तौर से गेमिंग वगैरह में। तो <coughs> डिजिटल डिटॉक्स की बात यह करी गई है कि हम इस तरीके के सिस्टम्स डेवलप करें, क्योंकि लोग तो मोबाइल नहीं छोड़ेंगे, तो हमें ऐसे सिस्टम्स डेवलप करने चाहिए कि जिससे हम कुछ बेनिफिट ले सकें, ना कि हमें नुकसान हो। इसको बोला गया डिजिटल डिटॉक्स। तो इसका सही आंसर क्या है? The correct answer is Karnataka. A Karnataka is the correct answer. काफी सारे लोगों ने सही आंसर किया भाई। So the Karnataka government in collaboration with All India Game Developers Forum has launched the Digital Detox Initiative. I hope आप समझ गए कि इसका काम क्या है। रिसेंटली किसको झारखंड का चीफ मिनिस्टर बनाया गया है? ये तो आपने जरूर अभी चर्चा में रहा था, कुछ दिन पहले की बात है, दो चार दिन पहले की बात है। बेटा बैच वैच से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है वो आप बैक एंड टीम से पूछोगे तो आपको ज़्यादा अच्छी इंफॉर्मेशन मिलेगी। आप, अ, हेल्पलाइन नंबर पे आप कॉल करिए, कनेक्ट करिए। फिर भी आपको लग रहा है आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है तो आप डायरेक्टली टेलीग्राम पे मुझे पिंग कर सकते हैं, मैं टीम को आपकी कॉन्टैक्ट्स दे दूंगा, वो आपसे डायरेक्टली बातचीत कर लेगी। क्योंकि बैच से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है वो मुझसे ज़्यादा अच्छे तरीके से आपको टीम बता पाएगी।
रिसेंटली किसको झारखंड के मुख्यमंत्री के रूप में चुना गया है? The correct answer is Champai Soren. Champai Soren, Hemant Soren की जगह पर इनको चुना गया है। बानवे प्रतिशत लोगों ने सही आंसर दिया भाई, बहुत बढ़िया, अच्छा कर रहे हो तुम लोग। तो ये झारखंड मुक्ति मोर्चा के लीडर हैं, इनका नाम है चंपाई सोरेन और रिसेंटली इन्होंने ओथ ली है as the twelfth chief minister of Jharkhand. इनसे पहले जो हेमंत सोरेन जी हैं उनको रिसेंटली एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने अपनी कस्टडी में ले लिया है पाँच दिन के लिए, इस वजह से उनकी जगह पर इनको लाया गया है। इससे पहले ये कैबिनेट मिनिस्टर रह चुके हैं ट्रांसपोर्ट के, शेड्यूल ट्राइब्स के, शेड्यूल कास्ट के, बैकवर्ड क्लास वेलफेयर के। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, किस संस्था ने रिसेंटली डिजिटल पेमेंट इंडेक्स को पब्लिश किया है? डिजिटल पेमेंट इंडेक्स ये बताता है कि पिछले विगत वर्षों में, बेटा यूट्यूब पे आपको सिर्फ कमेंट में डालना होता है, कमेंट में अगर आप डाल दोगे अपना आंसर तो वो वहाँ से ही पिक कर लेगा। लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है हमारे पास। ऋषभ समझ गए? चलो, तो ये करता क्या है डिजिटल पेमेंट इंडेक्स आपको बताता क्या है? ये बताता है कि विगत वर्षों में जो डिजिटल पेमेंट है वो किस हद तक उसने जो कन्वेंशनल पेमेंट्स हैं उसको डिस्प्लेस कर दिया है। काफी सारे लोग अब डिजिटल पेमेंट्स ही करने लगे हैं, है ना। तो किस संस्था ने इसको रिसेंटली पब्लिश किया है? The correct answer is Reserve Bank of India. The correct answer is Reserve Bank of India. Reserve Bank of India ने रिसेंटली डिजिटल पेमेंट इंडेक्स इसको पब्लिश किया है और इसके हिसाब से 2023 का जो डेटा है वो ये कह रहा है कि ये 418.77 है डिजिटल पेमेंट इंडेक्स, जो पहले 2023 मार्च में कितना था, 395 था, तो ये बढ़ गया है। ये इंडेक्स बताता क्या है? ये बताता है कि किस हद तक लोग डिजिटल पेमेंट कर रहे हैं देश में। इस इंडेक्स की शुरुआत कब हुई? जनवरी 2021 से हुई और इसमें जो बेस लिया जाता है वो किसको लिया जाता है? मार्च 2018 को बेस लिया जाता है और उसके हिसाब से ये कैलकुलेट किया जाता है, ये इंडेक्स कैलकुलेट किया जाता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, Corruption perception index 2023 में इंडिया की रैंक क्या थी? इसको कौन सी संस्था पब्लिश करती है? Transparency international. ये याद रखना, कई बार ये भी पूछ लेता है, ये बहुत फेमस क्वेश्चन है आप लोगों के एग्जाम का, ये आपके एग्जाम का बहुत फेमस क्वेश्चन है। वो रैंक ना पूछ के कई बार ये भी पूछ लेता है कि करप्शन परसेप्शन इंडेक्स कौन से देश में कितना करप्शन है, वो कौन सी संस्था निकालती है, तो उस संस्था का नाम है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल। और ये एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है, सरकारी संस्था नहीं है। The correct answer is B 93। पहले इंडिया की जो रैंक थी 2022 में वो कितनी 85 थी, और अब उससे गिर के कितनी हो गई है, 93 हो गई है। तो करेक्ट आंसर है बी, 69.23%। As per the country-wise corruption perception index of the report put together by Transparency International, which works in over 100 countries to fight corruption and promote transparency in public life, India has slipped from 85th position in 2022 to 93rd position in 2023. 2022 में 85वीं पोजीशन से अब 93वीं पोजीशन पे पहुंच गया है भारत, मतलब करप्शन बढ़ा है। What is Alpenglow? अब देखो ज्योग्राफी भी आ जाती है कभी-कभी current affairs में, ये वैसे ज्योग्राफी का क्वेश्चन है। What is alpenglow recently seen in the news? Alpenglow क्या होता है? एल्पेन, ये एल्पेन लीबे नहीं है, कुछ लोग वो टॉफी समझ रहे होंगे, एल्पेन लीबे की बात हो रही है, एल्पेन ग्लो की बात हो रही है। आपके घर में वो वाला कैलेंडर होगा ना जिसमें पहाड़, नदियां, सूरज वो सब बने होते हैं, तो आपने देखा होगा कि पहाड़ का एक साइड होता है जो सूरज की किरणों की वजह से बिल्कुल सुनहरा सुनहरा लगता है, उस प्राकृतिक घटना को बोलते हैं alpenglow. The illumination of mountain slopes by the sun, this is called alpenglow. इसका सही आंसर क्या हो जाएगा भाई? बी। बढ़िया कर रहे हो भाई तुम लोग तो, ठीक। कुछ किलों के नाम दे रहा है, पूछ रहा है कि ये किले कहाँ लोकेटेड हैं। Salher fort, Shivneri fort, Shivneri fort and Panhala fort. तीन किलों के नाम दे रहा है, सालहेर, शिवनेरी और पन्हला। ये भारत के किस राज्य में स्थित हैं?
The correct answer is, the correct answer is B, Maharashtra. और भी बहुत सारे किले हैं महाराष्ट्र में, जैसे सालहर हो गया, शिवनेरी हो गया, लोहगढ़ हो गया, खंडेरी हो गया, रायगढ़ हो गया, राजगढ़ हो गया, प्रतापगढ़ हो गया, सुवर्ण दुर्ग हो गया, पन्हला फोर्ट हो गया, विजय दुर्ग हो गया, सिंधु दुर्ग हो गया, ये सब महाराष्ट्र के। जिंजी फोर्ट ये कहाँ पर है? ये तमिलनाडु में, इसको याद रखना। जिंजी, जिंजर से याद रखना, अदरक, जिंजी, जिंजी फोर्ट ये कहाँ है? तमिलनाडु में। तो इसका सही आंसर क्या है? बी, महाराष्ट्र। बहुत सारे आंसर तुम लोग सही देते हो भाई। भारत 5G पोर्टल, अब ये तो देखो, ये क्वेश्चन तो मजाक है, ये क्वेश्चन कॉमन सेंस का क्वेश्चन है, आपने नहीं भी पढ़ा होगा तब भी आप कर लोगे। पूछ रहा है कि भारत का जो 5G पोर्टल है वो कौन सी मिनिस्ट्री लॉन्च कर रही है, तो ये तो देख के ही बता दोगे। क्या फाइनेंस मिनिस्ट्री करेगी? कम्युनिकेशन की बात हो रही है, नहीं। कॉमर्स इंडस्ट्री नहीं। इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग नहीं। मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ए। ठीक है, चलो, तो इसका सही आंसर है ए। 40% लोगों ने सही आंसर दिया। दिल्ली में हाल ही में जो सोलर पॉलिसी 2024 है उसकी हिसाब से जो इंस्टॉल्ड कैपेसिटी का टारगेट रखा गया है वो क्या रखा गया है? What is the target of total installed capacity of solar power in Delhi till 2027? 2027 तक कितनी टारगेट इंस्टॉल्ड कैपेसिटी रखी गई है दिल्ली में as per the solar policy 2024? तो इसमें एक तो कैपेसिटी इंपॉर्टेंट है, कितनी कैपेसिटी है? 4500 मेगावाट। बात किसकी हो रही है? दिल्ली की। किसके आधार पर हो रही है? सोलर, सोलर पॉलिसी 2024 की। जो लक्ष्य का वर्ष है वो क्या है? वो है 2027। ये सारी बातें दिमाग में रखना, इसको नोट कर लेना। तो सी 4500 मेगावाट इसका सही आंसर है। टाइम थोड़ा कम कर देते हैं, 30 सेकंड कर देते हैं, फटाफट कंप्लीट करना पड़ेगा, टाइम ज्यादा हो गया है। शुभांग लीला किस राज्य में प्रदर्शित रंगमंच का एक पारंपरिक रूप है? शुमांग लीला एक ट्रेडिशनल फॉर्म है थिएटर का, ये पूछ रहा है किस राज्य में परफॉर्म किया जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको मैं 5 स्टार दे रहा हूं।
सुमांग लीला कल्चर से रिलेटेड है और नॉर्थ ईस्ट से रिलेटेड है। The correct answer is D Manipur, D Manipur. तो ये एक ट्रेडिशनल, अ, थिएटर है जो मणिपुर में किया जाता है और मणिपुर में जो मेजॉरिटी जो ट्राइबल पॉपुलेशन है दैट इज मेती। तो जो मेती पॉपुलेशन है, ठीक है, वो लोग इसको मनाते हैं, ठीक है। फिर पूछ रहा है neuro technology company, which neuro technology company has embedded the first computer chip in human brain. तो रिसेंटली एक कंपनी है जिसने एक न्यूरो चिप बनाई है, सिक्के जैसी होती है, कॉइन के शेप की होती है, उसको ब्रेन में इम्प्लांट करके वायरिंग वगैरह उसमें सब होती है, बढ़िया बिल्कुल चकाचक। तो अगर किसी को कोई दिक्कत समस्या है तो वो लगाई जा सकती है। पहली बार ऐसा किया गया है प्रैक्टिकली। तो पूछ रहा है किस कंपनी ने किया, तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, न्यूरालिंक। तो ये आप सबके जो फेवरेट दुनिया के बहुत बड़े अमीरों में जो शुमार होते हैं, जिनका नाम है एलॉन मस्क, इन्होंने एक कंपनी बनाई थी कुछ लोगों के और लोगों के साथ मिलकर 2016 में, जिसका नाम है न्यूरालिंक, और उसी के अंतर्गत इन्होंने ये चिप बनाई है न्यूरालिंक, जो ह्यूमन ब्रेन में डायरेक्टली फिट करी जा सकती है, ठीक है। तो आई थिंक ये थे हमारे क्वेश्चंस। एक बार देख लेते हैं भाई कौन कहाँ पर है, ठीक है। तो भाई किसी किसी को देखना है तो देख लो भाई अपना अपना नाम। करण राज बहुत जबरदस्त तरीके से इन्होंने 37 में से 32 क्वेश्चन सही किए, फोड़ दिया इन्होंने बिल्कुल। फिर अविनाश है 38 में से 28, फारूक 26, 32 में से 26, सुधीर 33 में से 20। लेकिन इससे घबराने की जरूरत नहीं है, जो लोग इससे मोटिवेट हो सकते हैं वो मोटिवेट हों, जिनका कहीं नीचे नंबर है या मैं कह रहा हूँ नहीं भी है, हम अभी सीख रहे हैं, ये फाइनल नहीं है। फाइनल में अगर ऐसा होगा तो गड़बड़ होगी, फाइनल नहीं है इसीलिए हम मेहनत कर रहे हैं, इसीलिए हम पढ़ रहे हैं। तो ऐसा नहीं कि इसको देख के दुखी हो गए, अब हम, अब हम क्यों पढ़ें, पढ़ने का क्या फ़ायदा, अरे भैया इसीलिए पढ़ रहे हैं, ठीक है। ये बच्चे वो हैं जो मेहनत कर रहे हैं, जो हो सकता है बहुत अच्छे से मेहनत कर रहे होंगे, तो आपको उनके साथ आगे बढ़ना है, कम्पीट करना है। तो जो जो लोग देखना चाहते हैं अपना नाम भाई देख सकते हैं फटाफट से।
बहुत सारे बच्चे भाई, बहुत सारे बच्चे। चलो दोस्तों, आज की क्लास यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं अगले सैटरडे इसी चैनल पर, यहीं पर मिलेंगे engineers wallah के चैनल पे ही, और हम बात करेंगे एक बार फिर से इंपॉर्टेंट current affairs और उससे रिलेटेड क्वेश्चंस की। एक बार जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको इस सेशन से फ़ायदा हो रहा है कि नहीं हो रहा है, मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा है। और मिलते हैं अगली क्लास में। Till then good bye, take care, all the best, thank you so much, thank you, thank you everybody.